हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम पहली कक्षा के विषय गणित का चैप्टर 11 है, क्या पहले क्या बाद में, में आने वाले सवालों को हल करना सीखेंगे। इस चैप्टर में हम आज सीखने वाले हैं कि ऐसे कौन-कौन से काम हैं जो हम सुबह करते हैं, शाम को करते हैं या फिर दोपहर को करते हैं। और साथ ही इस वीडियो में ये भी जानेंगे, सीखेंगे कि किन कामों को करने में ज़्यादा समय लगता है, किन कामों को करने में कम समय लगता है। इसके साथ-साथ इस वीडियो में मैं आपको एक बिल्ली की कहानी भी सुनाऊंगी। तो सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें ताकि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो जाए, इसमें दिए गए सवालों को भी अच्छी तरह से मजे से सीख पाएं। एक और बात, अगर आप अभी तक मेरे चैनल का हिस्सा नहीं बने हैं तो मेरे चैनल Online Study Hub को सब्सक्राइब भी करें, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। लेट्स स्टार्ट चैप्टर 11, क्या पहले क्या बाद में। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो दे रखा है कि चार-चार बच्चों की टोलियां बनवाकर दौड़ लगवाएं, बातचीत करें कि किसे समय ज्यादा लगा किसे कम। अब एक बच्चे से एक चक्कर लगवाएं व दूसरे बच्चे से दो चक्कर लगवाएं, किसे ज्यादा समय लगा इस पर बातचीत करें। तो ये सब काम तो बच्चों हम स्कूल में कर सकते हैं, आप सभी बच्चे जो है वो स्कूल में कर सकते हैं, आपके जो टीचर हैं वो ये काम आपको करवा सकते हैं, या फिर आपके पेरेंट्स हैं, घर पर भी आप दो तीन दोस्त हैं तो इस, इस, इस तरह से अपने दोस्तों के साथ भी आप ये गेम जो है खेल सकते हैं। और एक चक्कर लगवाते हैं एक बच्चे से और एक बच्चे से दूसरे बच्चे से दो चक्कर लगवाते हैं, तो बताओ कि समय ज़्यादा किस में लगेगा, पता है? हाँ, जिस बच्चे ने दो चक्कर लगाए हैं बच्चों उसको ज़्यादा समय लगेगा, है ना। हम्म, और आगे साथ साथ ये भी कहा गया है इसमें कि दो दो बच्चों को एक साथ बुलवा कर एक टांग पर खड़ा होने का खेल खेलें, देखें कि कौन ज्यादा समय तक खड़ा रहता है। ये काम आप खुद भी खेल सकते हैं बच्चों अपने दोस्तों के साथ। इस दौरान बाकी बच्चे तालियां बजाते हुए गिनती बोलेंगे। बच्चों से दिन के क्रियाकलापों पर बातचीत करें, चर्चा करें कि किस में ज्यादा समय लगता है, जैसे पानी पीने में या खाना खाने में, मग में या बाल्टी में पानी भरने में, या खाना बनाने या खाना खाने में। इस प्रकार अन्य प्रश्न बनाएं व बच्चों को भी प्रश्न बनाने व एक दूसरे से पूछने के लिए प्रोत्साहित करें।
बातचीत करें कि शाम हो गई, कैसे पता चलता है आदि। तो ये सब काम जो है वो अपनी क्लास में जो है आपके टीचर कर सकते हैं या फिर जो भी पेरेंट्स हैं अपने बच्चों को ये वीडियो दिखा रहे हैं, वो पेरेंट्स भी अपने बच्चों से इस तरह से ये काम करवा सकते हैं। आगे यहाँ देखिए, जो सुबह करते हो उन पर टिक निशान लगाओ। टिक का निशान लगाना है बच्चों। यहाँ पर देखो कुछ फोटो दे रखी है, इनको ध्यान से देखिए। इस फोटो में ये बच्चा क्या कर रहा है, ये नहा रहा है, है ना। तो जो काम सुबह करते हैं ना, उस वीडियो पर, उस फोटो पर जो है, सॉरी, हमें टिक का निशान लगाना है। तो जो काम सुबह करते हैं, नहाना, तो नहाने का काम तो हम सुबह करते हैं, है ना, तो ये टिक लगा देंगे। अब यहाँ पर देखिए ये बच्चा जो है वो पढ़ रहा है। तो पढ़ने का काम जब आप सुबह उठते हैं तो पढ़ने का काम करते हैं। कई बच्चे जो है सुबह उठकर पढ़ने का काम भी करते हैं, तो वो बच्चे इस पर टिक कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये लड़की यहाँ पर खाना खा रही है। तो बच्चे जो है सुबह खाना खाते हैं, नाश्ता करते हैं, है ना, और करना भी चाहिए, तो इस पर भी हम टिक लगा सकते हैं। और है जैसे यहाँ पर देखो ये लड़की अपने दांतों को ब्रश कर रही है, तो ब्रश करने का काम भी हम सुबह करते हैं, है ना, तो ये इस पर भी हम टिक लगाएँगे। अब आगे है, जो शाम को करते हो उन पर टिक का निशान लगाओ। तो अब यहाँ पर इस पिक को ध्यान से देखो, इसमें क्या किया गया है। हाँ, ये बच्चा सो रहा है। शाम को सोते हैं क्या? नहीं, शाम को तो नहीं सोते, रात को सोते हैं, है ना, तो इस पर टिक नहीं लगाएँगे। अब यहाँ पर देखो ये बच्चे क्या कर रहे हैं, ये यहाँ पर खेल रहे हैं। तो हम शाम को खेलने का काम करते हैं, है ना। स्कूल से आने के बाद बच्चे अपना होमवर्क करते हैं और फिर कुछ समय खेलते भी हैं, तो हम इसको टिक करेंगे। अब यहाँ पर देखो, ये बताओ, ये पिक, इसमें क्या दिखाया गया है? ये लड़का स्कूल जा रहा है। शाम को स्कूल जाते हैं? नहीं, शाम को हम स्कूल नहीं जाते, तो फिर इसको टिक नहीं करेंगे। अब यहाँ पर देखो ये लड़की क्या कर रही है, ये अपना होमवर्क कर रही है। यहाँ पर इसका बैग भी रखा है, बुक्स भी रखी है और ये अपना होमवर्क कर रही है। तो शाम को स्कूल से आने के बाद, दोपहर को जब स्कूल से आते हैं तो आने के बाद शाम को हम अपना होमवर्क पूरा करते हैं, है ना। तो ये काम करते हैं हम शाम को, तो इसलिए हम यहाँ पर इस पर टिक लगा देंगे। इस पर आगे है कि जो दोपहर को करते हो उन पर टिक का निशान लगाओ। जो काम दोपहर को करते हैं, अब देखिए ये ब्रश कर रही है, तो ये तो हम दोपहर को नहीं करते, सुबह करते हैं या फिर रात को भी कर लेते हैं, है ना।
अब यहाँ पर देखिए, ये लड़का जो है वो स्कूल से बाहर आ रहा है, अपने घर की तरफ़ जा रहा है है ना? तो दोपहर को तो ऐसे ही करते हैं हम। दोपहर को छुट्टी होने के बाद अपने घर आते हैं वापस तो इसको हम टिक करेंगे। ये काम हम दोपहर को करते हैं। अब यहाँ पर देखो, ये यहाँ पर लड़की खाना खा रही है। तो ये लड़की जो है वो सुबह का खाना खा रही थी, है ना? यहाँ पर, यहाँ देखिए सूरज भी दिखाई दे रहा है, सुबह का है ये, जब सूरज उदय हुआ था तब का है। तो ये काम यहाँ पर इसको टिक नहीं करेंगे। अब यहाँ देखो ये बच्चा नहा रहा है तो ये भी काम सुबह ही नहाता है, कोई दोपहर को जो है नहीं नहाते तो इसको हम टिक नहीं करेंगे। आगे है जो रात को करते हो उन पर टिक का निशान लगाओ। अब जो रात को काम करते हैं, देखिए ये बच्चा सोया हुआ है, रात को हम सोते हैं ना तो इसको टिक करेंगे। आगे अब यहाँ पर देखिए ये खाना खा रही है तो रात को सोने से पहले हम खाना भी खाते हैं तो इसको भी हम टिक करेंगे। यहाँ पर देखिए एक बार इस पिक को, और ये लड़की क्या कर रही है, ये ब्रश कर रही है। तो बच्चों, कई लोग क्या करते हैं, रात को भी खाना खाने के बाद ब्रश कर लेते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो इस पर टिक कर सकते हैं, वरना इस पर टिक करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर सुबह के टाइम ही ब्रश करते हैं। अब आगे यहाँ पर देखिए, एक पिक ये दे रखी है। ये पिक स्कूल से में जाते हुए बच्चे की है है ना? स्कूल जा रहा है ये बच्चा, लेकिन रात को तो कोई भी स्कूल नहीं जाता, है ना? तो हम इस पर भी टिक नहीं करेंगे। अब आगे देखिए, आगे है पहले क्या फिर क्या। यहाँ पर क्या काम दिया गया बताओ, ये पिक किस चीज की है? ये पिक है रोटियाँ बनाने की, है ना? तो रोटी बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, इस तरह से हमें इन पिक्स पर हमें निशान लगाना है। जो काम हम सबसे पहले करते हैं उस पर एक नंबर लिखेंगे, जो काम उसके बाद करेंगे उस पर दो नंबर, इस तरह से नंबर देते जाएँगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, रोटी बनाने के लिए आटे को छानते हैं। देखो यहाँ छान लेना, इसको एक नंबर दे दिया। अब दूसरे नंबर पर क्या करते हैं फिर बताओ। हाँ, दूसरे नंबर पर है हम आटे में पानी डालते हैं, तो ये हो गया दूसरे नंबर का काम। अब आटे में पानी डालने के बाद क्या करते हैं बच्चों, बताओ शाबाश, पता है आटे को गूंदते हैं। यहाँ देखो ये आ जाएगा, आटे को गूंथते हैं। आटे को गूंथने के बाद क्या करते हैं, छोटी छोटी लोइयाँ बनाते हैं। तो ये चार नंबर पर काम हमारा आएगा। ये देखिए लोइयाँ बना रखी है। अब इस लोई बनाने के बाद क्या करते हैं, हाँ बताओ, रोटी को बेलते हैं। यहाँ देखो, ये रोटी को बेल रहे हैं ना तो ये हमारा पाँचवें नंबर पर काम आएगा। और सबसे लास्ट में क्या करते हैं, रोटी को बेलने के बाद उसको तवे पर डालकर सेकते हैं। तो ये काम हमारा, इसको हम देंगे सिक्स नंबर, ठीक है? इस तरह से आपको भी ये नंबरिंग देनी है इनको। आगे है, ज़्यादा समय में पूरा होने वाले कामों पर टिक का निशान लगाओ। टिक लगाना है जो ज़्यादा समय में पूरे होते हैं। यहाँ पर देखो अब क्या दे रखा है, ये नल से जो है वो एक बाल्टी भर रही है पानी की, और यहाँ पर क्या है कि इस नल में एक पाइप लगा रखी है और वो पाइप यहाँ पर इस टब में छोड़ रखी है। अब बताना यह है कि ज़्यादा समय कौन सा काम में लगेगा, कौन से काम में, बाल्टी जल्दी भरेगी या टब जल्दी भरेगी, मुझे ये बताओ सबसे पहले तो। हम्म बाल्टी जो है वो जल्दी भरेगी, है ना, इसमें कम समय लगेगा। अब मुझे बताओ ज्यादा समय किसमें लगेगा? टब में इसे से पाइप से पानी भरने में ज्यादा समय लगेगा, तो इसको हम टिक करेंगे। अब यहाँ पर देखो, अब इन दो पिक्स को ध्यान से देखो, क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ पर इस पिक में ये बच्चा स्कूल जा रहा है और ये पैदल स्कूल जा रहा है, है ना। और यहाँ पर अब इस पिक को ध्यान से देखो, इसमें क्या है, बच्चा स्कूल जा रहा है लेकिन साइकिल पर। तो बताओ ज्यादा समय किसमें लगेगा? हम्म ज्यादा समय लगेगा पैदल स्कूल जाने में, तो हम इस जो है फोटो को टिक करेंगे। अब यहाँ पर देखो, दो फोटो यहाँ पर भी दे रखी है, क्या क्या काम कर रहे हैं। ये बच्चा ब्रश करने का काम कर रहा है और ये बच्चा नहा रहा है। तो बताओ ब्रश करने में ज्यादा समय लगेगा या नहाने में ज्यादा समय लगता है? हाँ, नहाने में। वेरी गुड। तो अब हम इस काम को जो है टिक करेंगे कि नहाने में ज्यादा समय लगेगा। अब यहाँ पर देखो बच्चों, ये है बच्चों को नीचे दिए गए चित्रों पर आधारित कोई कहानी बनाकर सुनाए। इसके बाद चित्रों पर बच्चों को बातचीत करने दे। फिर कहानी की घटनाओं के क्रम के अनुसार चित्रों में दिए गोलों में संख्या लिखवाएँ। तो यहाँ पर देखो बच्चों, एक आपको एक कहानी दे रखी है, लेकिन ये कहानी चित्रों में दी गई है। इसको कैसे समझेंगे? यहाँ देखो, इसमें लिखा है और फिर क्या हुआ। तो इस कहानी को हमें पूरा करना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो सभी बच्चे कहानी सुनेंगे ध्यान से। ये कहानी है एक बिल्ली की, ठीक है। और ये बिल्ली बहुत ज्यादा भूखी होती है।
तो ये कुछ खाने के लिए जो है घर में जाती है और ये किसके घर में जाती है पता है? ये रामू के घर में जाती है। ये बिल्ली देखती है रामू के घर में जाकर कि रामू ने आज अपनी रसोई जो है वो खुली छोड़ रखी है, यानी उसके गेट बंद नहीं कर रखे। तो बिल्ली झट से रसोई में जाती है और कुछ खाने के लिए ढूंढती है। तो उसको क्या मिलता है बताओ? हाँ, बिल्ली को वहाँ पर एक हांडी दिखती है और बिल्ली जो है वो हांडी की तरफ़ चल पड़ती है। अब क्या हुआ कि यहाँ पर देखो, बिल्ली ने आगे हांडी में देखा कि उसमें तो दूध रखा है और इसने झट से अपना मुँह हांडी के अंदर दे दिया। और ये क्या, बेचारी बिल्ली का मुँह तो हांडी में फंस गया। अब तो बेचारी बिल्ली की जान आफत में आ गई। अब उसने हांडी में से अपना मुँह निकालने की बहुत ज़्यादा कोशिश की और इस कोशिश में कुछ आवाज़ें आने लगी। उन आवाजों को सुनकर रामू और उसकी पत्नी उठ गए और सोचने लग गए कि ऐसी क्या बात हुई कि कुछ हमारे घर में आवाज़ आ रही है, कहीं हमारे घर में कोई चोर तो नहीं घुस आए। अब ये सब देखने के लिए रामू और उसकी पत्नी उठे और जब वो रसोई में आए तो उन्होंने देखा कि एक बिल्ली हांडी के अंदर उसका मुँह फंसाए बैठी थी। फिर रामू ने और उसकी पत्नी ने बिल्ली का मुँह हांडी में से निकालने की कोशिश की और अंत में वो कामयाब भी हो गए और इस तरह से उन्होंने बिल्ली का मुँह हांडी से बाहर निकाल दिया और अंत में उसे जाने के लिए बाय बाय भी कह दिया। अब हांडी से मुँह निकालने के बाद बिल्ली की जान में जान आई। रामू और उसकी पत्नी भी दोनों खुश हुए कि उन्होंने एक बिल्ली की जान बचाई। तो बच्चों, ये थी बिल्ली और रामू की कहानी। अब यहाँ पर देखो, अब इस पिक को ध्यान से देखिए, इसमें अलग अलग पाँच छह पिक्चर्स दे रखी हैं और उनको बारी बारी से लगाना है। जो भी काम सबसे पहले हुआ है उसको एक नंबर देना है, जो काम दूसरे नंबर पर तो उसको दो नंबर देने हैं। इस तरह से हमें इन पिक्चर्स को नंबरिंग देनी है। तो सबसे पहले इन पिक्चर को देखकर बताओ सबसे पहले क्या काम हुआ। सबसे पहले एक बिल्ली आई है ना किचन में।
उसके बाद उसने हांडी में मुँह दे दिया। भूख लगी हुई थी उसको, है ना? तो इसको दो नंबर देंगे। उसके बाद क्या हुआ? उसका मुँह जो है वो हांडी के अंदर फंस गया, निकला ही नहीं। इसको तीन नंबर देंगे। उसके बाद क्या हुआ बताओ? हम्म रामू और उसकी पत्नी को आवाज़ आई और वो उठ गए तो इसको हम चार नंबर देंगे। पाँचवें नंबर पर क्या काम हुआ था? रामू और उसकी पत्नी ने बिल्ली का मुँह हांडी से बाहर निकाला। ये पाँच नंबर। और लास्ट में क्या हुआ? बिल्ली जो है उसकी जान बच गई, हांडी से मुँह निकाल दिया और रामू और उसकी पत्नी ने बिल्ली को जाते जाते बाय कहा। तो यहाँ पर ये छह नंबर जो है इस पिक को दे देंगे। तो बच्चों, आज इस वीडियो में केवल इतना ही। आशा है मुझे आपको आपको जो है मेरी ये कहानी भी पसंद आई होगी। तो हम फिर मिलेंगे नए चैप्टर में नए सवालों के साथ। तब तक के लिए बाय बच्चों।